कहानी ऐसी एंगलू अदाकार की है जो वॉलिवुट की टॉप मोश डांसर बनने का सपना लेकर आई थी बेश डांसर बनने का सपना इस अदाकार ने बच्पन में ही देखा था ये बात 1950 के दशक की है जब लड़कियों को डांस और संगीज से काफी दूर रखा जाता था लेकिन इस अदाकारा ने अपने सपने को इस अंदाज में जिया कि लोग उनके दांस की एक जलक के लिए दिवाने हो गए उन दिनों की फिल्मी सदाकारा के डांस आइटम के बिना अधूरी लगती थी वा पचास के दशक की सबसे ज़्यादा फीस लेने वाली और काफी लगजरी लाइफ जीने वाली अविनेत्रियों के लिश्ट में टॉप पर थी कहा जाता है कि जबसे कुकू ने वॉलिवुट में अपना कदम जमाया सिनेमा प्रेमी उनके आशिक बन गये मोरे के डांस और एक्स्प्रेशन की दिवान की लोगों के बीच ऐसी थी डारेक्टर को विवास होकर उनके आइटम डांस को डालना पड़ा था हाला कि आपको ये जानकर काफी दुख होगा कि जिसने सभी को हसाया और उनका मनुरंजन किया उनका आख्रिशा में काफी दुख था है रहा कुकू मूरे का जन साल 1928 में एक एंगलू परिवार में हुआ था उन्होंने अपना वॉलिवूड डेवियू साल 1946 में डिरेक्टर नानु भाई वकील की फिल्म अरब का सितारा से किया था इस फिल्म में उन्होंने इतना बेतरीन डांस किया कि डिरेक्टर उन्हें हर फिल्मों में साइंग करने लगे उनकी डांसिंग टैलेंट और कमाल का कैवरी स्टाइल देख लोग उने रबर गर कहकर बुराने रगे आपको ये जानकर हैरानी होगी 40-50 के दसक में एक गाने के लिए 6,000 रुपए लिया करती थी जो उस समय काफी ज़ादा हुआ करते थे लगजरी लाइफ स्टाइल के लिए थी फेमस कोकू अपनी प्रोफेशनल लाइफ के साथ थी साथ अपने पॉसनल लाइफ को लेकर विडेशों में काफी फेमस थी वो अपनी लगजरी लाइफ स्टाइल के लिए जानी जाती थी कहा जाता है कि उनके पास बेशुमार दौलत थी आलम ये था कि उनके पल तो कुत्ते भी दूसरे गाड़ी में खूमा करते थे उनके पास तीन लगजरी गाड़िया थी मुंबई में एक बहुत बड़ा बंगला हुआ करता था कहा तो ये भी जाता है कि उनके पास बहुत ही जादा ज्यालरी थी और अलग-अलग डिजाइन के लिए 5,000 चपले और करीब 8,000 से जादा महेंगी डिजाइनर ड्रेसे थी उनकी पहली फिल्म थी मुजरीम जो साल 1944 में रिलीज हुई उसके बात की मातपूर फिल्मों में पहली नजर अरब का सितारा, अनुखी अधा, बजार और आवारा के नाम लिए जा सकते हैं यहां इस बात का जिक्र भी किया जा सकता है कि फिल्म पहली नजर में महाद भाशो गायक मुकीस ने अपने करियर का आगाज करते वी मशूर गीत दिल जलता है तो जलने दे गाया था अपने शमय की बेहर मशूर गायका शमशात बेगम ने उनके लिए अनेक याद गीत का है और इन दोनों ने एक सूपर हिट कॉमिनेशन तयार किया डांस और कैबरे के अलावा कुकू ने 1945 के फिल्म अंदाज में राज कपूर, दिलीब कुमार और नर्गिस जैसे बड़े नामों के साथ अबने भी किया 1952 में मैभू खान ने एक रंगेन फिल्म बनाई ओन और इस फिल्म में भी कुकू को लिया गया यह अलग बात है कि 1960 के दशक के सुरवाती सालों तक कोकू ने छिट पुट काम किया लेकिन और उन और के बाद गुरुदाति स्टार और मिस्टर और मिसिस वच्पन के बाद दीरे दीरे उन्होंने फिल्मों को अलविदा कह दिया क्योंकि उनकी जगा लेने को नई अविनेत्रियों की खेब तयार खड़ी थी माना जाता है कि 1962 के फिल्म गर्स होस्टल उनकी आखरी बड़ी फिल्म थी उसके बाद उनको कोरश में काम करने के इका दुका मौके और मिले आखरी वक्त पर खाना नहीं हुआ नशीब आपको ये जानकर काफी दुक होगा कि लगजरी लाइफ जीने वाली कुकू को आखरी पलों में खाने के लिए तरशना पड़ा था उनकी लगजरी लाइफ इस्टाइल कंगाली में बदल गई ये तब हुआ जब आएकर विभाग ने आए से अधिक संपत्ती रखने और कानून का उलंगन करने की वज़ा से उनकी सारी संपत्ती जप्त कली देखते ही देखते कुकू का इस्टाडम खतम हो गया और वा अर्शशेप फर्श पर आ गई उनकी सारी दौलत और शौरत छीन ले गई मशूर अबनेति तबश्चुम ने इक वाली की इंटरव्यू में खा कि महंगी गाड़ी से चलने वाली और बड़े बड़े फाइव स्टार होटलों में खाना मंगाने वाली कुकू की लाइप में एक ऐसा दिन आया कि वो सबजी मारकेट में जाकर फेकी गई सबजीयों और अन खाने वाली चीजों को बटोरने लगी और उन्हें खला कर पका कर खाती थी जिस दिन उनका निदान हुआ उस दिन उन्होंने खाना तक नहीं खाया था और जब वो मर गई तो कफन को पैसे भी नहीं थे दुख की बाद ये भी है कि आकरी दिनों में कुकू काफे बिमार हो गई थी उन्हें कैंसर हो गया था बता देती सितमर 1981 में कुकू ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया